नमस्कार दोस्तों, my name is BhOopendra Sharma, motivation speaker business को जबरदस्त बिजनेस लेकर के आया हूं। ये बिजनेस पूर्णतः टेक्नोलॉजी बेस्ड बिजनेस है। अगर आप इस बिजनेस को करते हैं तो कुछ ही समय में लाखों करोड़ों रुपए आप अर्न कर सकते हैं, क्योंकि इस बिजनेस में ऑलरेडी पेरेंट्स इन्वॉल्व रहते हैं। तो पेरेंट्स इन्वॉल्व रहने का मतलब क्या, अगर कोई ऐसा बिजनेस आप करते हैं जो कि बच्चों को पसंद आता है और बच्चे उसकी वजह से कुछ अपना हाई प्रॉफिट जनरेट करते हैं, कुछ वो सीखने को उनको मिलता है, कुछ लर्निंग एटीट्यूड आता है, तो ऐसी सिचुएशन में हर माँ बाप का सपना होता है कि उनके बच्चा कुछ करे और आगे बढ़े। तो ऐसी सिचुएशन में आप किसी को सर्विस दे करके अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। वैसे इसकी शुरुआत तो इंडिया में हो चुकी है, बट ये फॉरेन कंट्री में ज़बरदस्त तरीके से किया जाता है। तो आप इसे कैसे स्टार्ट करेंगे, तो इसके लिए आपको मात्र कुछ पैसों की आवश्यकता पड़ेगी, जैसे कि 10 से पंद्रह हज़ार। अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेकर के 10 से पंद्रह हज़ार रुपये लगा करके बिजनेस को स्टार्ट कर देते हैं तो मात्र मात्र एक अगर सर्विस आपको मिल जाती है, एक भी पेरेंट्स आपके साथ वर्क करने के लिए चालू हो जाता है, तो 100% वहां से एक ही पेरेंट्स के साथ आपसे 10 से पंद्रह हज़ार रुपये आ जाएंगे। तो ये एक ऑनलाइन और ऑफलाइन और टेक्नोलॉजी बेस्ड बिजनेस है। तो ऑफलाइन और ऑनलाइन टेक्नोलॉजी बेस्ड बिजनेस है। तो इसमें आपको सबसे पहले समझ लेते हैं किन किन उपकरणों की आपकी आवश्यकता पड़ेगी। सबसे पहले आपको आवश्यकता पड़ती है एक मोबाइल फोन की, एक स्टैंड की एंड एक माइक की आवश्यकता पड़ेगी। साथ ही साथ आपको कुछ टेक्नो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए और आपको एक वेबसाइट्स और एक ऐप की बहुत इंपॉर्टेंट आवश्यकता पड़ेगी। गूगल पे वेबसाइट्स आपको ढाई सौ तीन सौ रुपये में आप खुद से बना सकते हैं डोमेन लेकर के। साथ ही साथ अगर आप डोमेन लेकर के आपने खुद से वेबसाइट बना करके आप उसे रजिस्टर्ड करवा सकते हैं। साथ ही साथ इसमें आपको मान लीजिए डॉक्यूमेंट्स की कितनी कौन कौन से आवश्यकता पड़ेगी, तो मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आने वाला टाइम बहुत ही ज़बरदस्त है, ऑनलाइन का ज़माना है। तो इसमें आप अगर आप इसके लाइसेंस ले लेते हैं, जीएसटी नंबर, एमएसएमई रजिस्ट्रेशन और इसका डोमेन नेम वगैरह सब कुछ अगर आप ले लेते हैं तो आप हंड्रेड परसेंट आने वाले टाइम में एक ब्रांड बन सकते हैं। तो कभी भी अगर कोई भी बिजनेस आप स्टार्ट करते हैं तो उसका लाइसेंस लेना is most important part of life या पार्ट ऑफ बिजनेस सबसे पहला नंबर आता है। तो इसे आपको कैसे स्टार्ट करना, जब इन सारी जगहों पे आप रजिस्टर्ड कर लेते हैं, रजिस्टर्ड करने के लिए इसके लिए आपको स्पेस की कोई आवश्यकता नहीं पड़ती, आप अपने घर से एक लैपटॉप या मोबाइल के द्वारा स्टार्ट कर सकते हैं। जब आपके पास एक एंड्रॉयड वर्जन ऐप आ जाता है और साथ ही साथ आपके पास एक वेबसाइट हो जाती है, उस वेबसाइट के द्वारा आप इसे सोशल मीडिया पर इसे प्रमोट करते हैं। सोशल मीडिया पे किस तरीके से प्रमोट करते हैं, जैसे कि बहुत सारे घरों में क्या होता है, बच्चे होते हैं, उन बच्चों की क्या होता है क्रिएटिविटी मात्र पंद्रह से सोलह साल तक होती है। पंद्रह से सोलह साल के बाद उनकी क्रिएटिविटी खत्म हो जाती है। जैसे कि अगर आप ध्यान करिए, थोड़ा अपने बचपन के बारे में जाइए, तो लोग बचपन में क्या करते हैं, बहुत सारे ऐसे वर्क करते हैं जैसा लगता है कि हाँ ये लड़का वैज्ञानिक बनेगा। जैसे बहुत सारे लोग टॉर्च खोल देते हैं, टॉर्च खोल के टाका रखते हैं, सोल्डरिंग करना या ब्रेजिंग करना या खिलौनों को तोड़ना, इधर से उधर जोड़ना, ऐसे बहुत सारे क्रिएटिव आइडियाज हर बच्चे के ब्रेन में आते हैं। लेकिन वो जैसे ही ट्वेल्थ या टेंथ में पहुंचता है, उसका सारा फोकस वो नाइन्टी परसेंट मार्क या हंड्रेड परसेंट मार्क पे चला जाता है और सारे क्रिएटिव आइडियाज पीछे ही रह जाते हैं। इन क्रिएटिव आइडियाज को आप अपने बिजनेस के तौर पे गाइड कर सकते हैं।
जब आप एक ऐप बनाते हैं या ऐप बनाने के बाद, ऐप बनाने के बाद क्या करते हैं या वेबसाइट बनाते हैं, अब इन बच्चों को आप क्या करते हैं, वो सारे इक्विपमेंट देते हैं और इनसे आप व्हाट्सएप या वीडियो कॉलिंग के जरिए कनेक्ट होते हैं और फिर इनको क्या करते हैं, उस टेक्नोलॉजी पे काम करने के लिए आकर्षित करते हैं। क्योंकि बच्चा कोई भी हो, ये जो ये आइडियाज़ होते हैं, ये आइडियाज़ खत्म क्यों हो जाते हैं, क्योंकि इनको उकसाने वाला, उस आइडियाज़ पे वर्क कराने वाला कोई नहीं होता। जैसे एक नया बच्चा होता है, उसको मोबाइल के बारे में, गेम के बारे में बहुत इंटरेस्ट हो जाता है, किसी को टेक्नोलॉजी के बारे में इंटरेस्ट हो जाता है, किसी को ऐप के बारे में कुछ क्रिएटिव करने के, कुछ जोड़ने का या बांधने का या कुछ सीखने का, ऐसे बहुत सारे आइडियाज होते हैं जो आप 16 साल तक अगर उसे उकसा देते हैं तो 100% वो बन जाता है। जितने भी लोग आपने देखे होंगे, कुछ सक्सेसफुल लोग हैं दुनिया में जो गिने चुने, इनके लगभग इनमें से 60 से 70% लोग ऐसे हैं जो 16 साल के बाद ही लोग, 16 साल के पहले इनके ब्रेन में आ गया था कि हमें ऐसा बनना है। चाहे अब्राहम लिंकन की बात कर लें, बाबा भीमराव अंबेडकर की बात कर लें, या फिर वॉरेन बफेट के जो आपकी सबसे बड़े इन्वेस्टर इनकी बात कर लें, इन सारे लोग ऐसे ही थे। बट कुछ लोग ऐसे थे जैसे कि टाटा एंड सन्स के ऑनर की बात कर लूँ तो ये जो है जॉब करते करते आगे बढ़े। बट एक सपना होता है वो आपके जो है मात्र जो है 13 साल या 12 साल के बाद ही आपके ब्रेन में होता है, बट वो आने वाले टाइम में धीरे धीरे दफन हो जाता है। तो आप सबसे पहले इसमें क्या करना होगा, पेरेंट्स को आपको उनको जो है समझाना होगा और उन जो भी बच्चे हैं, जो भी बच्चे हैं उनको इस चीज़ को करने के लिए इंकरेज करना होगा, उनको उससे रिलेटेड इक्विपमेंट देना पड़ेगा। आपको इक्विपमेंट देने के साथ उनको वीडियो के थ्रू आप उनको जो है सजेस्ट करेंगे। साथ ही साथ एक ऐप होगा जो भी वहाँ पर वो क्या करेंगे, जो भी उस क्रिएटिविटी करेंगे। जैसे बच्चे क्या करते हैं, एक ड्रोन बनाए या एक मोबाइल फ़ोन बनाए छोटा सा कुछ भी, या ब्लूटूथ बनाए, कुछ भी एनीथिंग, कोई ड्रोन बनाया, मोबाइल फ़ोन बनाया, कोई कैमरा बनाया या कुछ भी, या कोई हस्त मेकिंग सिस्टम बनाया, या सौंदर्य प्रसाधन कुछ बनाया, ऐसा कुछ भी उसने बनाया, टॉय बनाया, गुब्बारा को इधर उधर डिजाइन किया, ऐसा कुछ भी बनाते तो ऐसा उसने कैसे बनाया, वो अपनी क्रिएटिविटी उठा करके उस ऐप पे अपलोड करेंगे, जिससे क्या होगा, आप गूगल या यूट्यूब या इंस्टाग्राम, फेसबुक के तरीके से आप पॉपुलर होगे। सारे बच्चे आपके प्लेटफॉर्म पे आना स्टार्ट कर देंगे, वहाँ पर बच्चे दूसरे से देख कर सीखेंगे उससे। साथ ही साथ आप क्या करोगे, जो भी बच्चे होंगे, जो भी वो सीखना चाहते हैं उससे रिलेटेड आप उनको वीडियोज़ दोगे, वो वीडियोज़ देख करके वो चीज़ बनाएंगे जिससे उनका ब्रेन का ऑक्सीजन का ओवरफ्लो बढ़ेगा और वो उनका मानसिक लेवल हाई होगा, जिसकी वजह से और भी उसमें अच्छी तरीके से वो कर, करेंगे। और जो भी अच्छे बच्चे होंगे उनको आप मेडल के तरीके से उनको पुरस्कृत करोगे, जिससे और इंक्रीज होंगे, जिसकी वजह से हमारी इंडिया इंक्रीज होगी। और इंडिया जब इंक्रीज होगी तो हमारा पूरा वर्ल्ड इंक्रीज होगा, भारत इंक्रीज होगा, और जिसकी वजह से हमारा जो नौकर मेंटालिटी का सिस्टम बना हुआ है ये बिजनेस मेंटालिटी में कन्वर्ट हो जाएगा। हम नौकरी देने लेने के बजाय नौकरी देने वाले बन पाएंगे। ऐसा ही मेरा एक विजन है। तो हमारा आप अगर आप हमारा सपोर्ट करेंगे तो 100% विजन में मैं कामयाब हो सकता हूं। तो इस तरीके से आप काफ़ी सारे लोगों को अपने साथ जोड़ सकते हैं। तो इसके लिए आपको लगभग 2 से 3 लोगों की आवश्यकता पड़ सकती है।
एक तो आपको क्रिएटिविटी दिखाने वाले बच्चों को हैंडल करने के लिए एक आदमी को होना चाहिए, साथ में दूसरा आदमी होना चाहिए जो जो बच्चे जो कुछ भी करना चाहते हैं उससे रिलेटेड वीडियो सर्च करे और वीडियोस बना करके उन तक पहुंचाए। थर्ड होता है, थर्ड आपको मार्केटिंग और सेंस सेल्स का उसको ये जो है सबसे ज़्यादा ज्ञान होना चाहिए, क्योंकि मार्केटिंग स्टार्टिंग में आपको ये जो ऑनलाइन बिजनेस होते हैं इसमें सबसे महत्वपूर्ण क्या हो जाता है, मार्केटिंग आ जाती है। अगर आप सही से मार्केटिंग कर लेते हैं तो हंड्रेड परसेंट आप सफल हो जाते हैं। तो ये बिजनेस बहुत ही ज़बरदस्त लाजवाब बिजनेस है। बच्चों को बिजनेस मेंटालिटी, जैसे चाइना है या फॉरेन कंट्री है, इन सारे ये सारे लोग क्या करते हैं, ये सारे लोग तेरह साल या बारह साल दस साल के बाद ये ऑटोमेटिक इनका ब्रेन उसी हिसाब से डेवलप होता है और ये आगे बढ़ते चले जाते हैं, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी बेस्ड क्षेत्र बन चुके हैं। वहां पर टोटल टेक्नोलॉजी बेस्ड वर्क होता है। बट इंडिया में क्या होता है, लोग इंटरमीडिएट करने के बाद भैया किधर जाना, नाम ही रख दिया इंटर। जब इंटर में पहुंचता है तब उसे पता चलता है अब हमें करना क्या। शादी होने के बाद उसके पास पैसे के लिए भागना स्टार्ट करता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी जब सर पे आ जाती है, और पेरेंट्स तो और तो और पेरेंट्स भी यही कहते हैं कि जब इसके सर पे रिस्पॉन्सिबिलिटी का बोझ पड़ेगा, इसकी शादी कर दो, ऑटोमेटिक सही हो जाएगा। सही क्या होगा, वो बैल की तरीके से परेशान हो जाता है, उसको एक बैल, इसको एक जो है लड़िया में मचिया दिया जाता है, वो क्या करता है और लास्ट में परेशान होकर के गिर जाता है, सिर्फ जिंदगी भर जॉब ही करता रहता है। तो इसमें पेरेंट्स का बहुत बड़ा रोल होगा। अगर आप सही से पेरेंट्स को डील कर पाओगे तो हंड्रेड परसेंट उन पेरेंट्स का बच्चा एक सफल सक्सेसफुल बिजनेसमैन बन जाएगा। बिजनेसमैन कैसे बनेगा? क्योंकि वो उस टेक्नोलॉजी को जब वो इंकरेज करेगा, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होगी तो इस दिन वो अपने लाइफ में उस टेक्नोलॉजी को अप्लाई करने की कोशिश जरूर करेगा। तो आशा करता हूँ ये सब कुछ संपूर्ण इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आया होगा। इसे भैया सबके पास शेयर कर दो, क्या पता कौन से आदमी के ब्रेन में ये आइडिया बैठ जाए और वो सफल सक्सेसफुल इंसान बन जाए। तो आशा करता हूँ आपसे एक विनम्र निवेदन करना चाहता हूँ, जिसके भी माध्यम से वीडियो आपको मिला है उसे thanks बोलो, क्योंकि उसने कुछ सोच समझ के आपको वीडियो सेंड किया है। और हाँ, अगर आपने अभी तक अपने चाहते के पास सेंड नहीं किया तुरंत कर दो, ताकि वो उसकी तरफ से भी आपको thanks मिल जाए। उन सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जो लोग हमारा सपोर्ट करते हैं। तो मिलता है फिर किसी अमेजिंग और धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।